Hello my dear students, welcome to Learn Infinity. आज हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ का lesson number one, the last lesson. आप लोग सोच रहे होंगे कि लेसन वन है और नाम है लास्ट लेसन। अब देखते हैं ये लेसन के पीछे में क्या मिस्ट्री है। तो द लास्ट लेसन ये लिखा हुआ है अल्फोंस डॉडेट के थ्रू। इसमें जो अल्फोंस डॉडेट है ये उनका फ़ोटो है, अल्फोंस डॉडेट जो 1840 में जिनका बर्थ हुआ था, 1897 में जिनकी डेथ हुई थी। ये एक फ्रेंच नॉवेलिस्ट थे और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और यहाँ पर भी इनकी एक शॉर्ट स्टोरी बताई गई है। यहाँ पे एक्चुअल ये क्या बताना चाहते हैं ये स्टोरी में, ये दो चीज़ें डिक्टेट करना चाहते हैं। एक तो ये स्टोरी के इंट्रो में आपको वार बताया जाएगा जो अभी मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे ये स्टोरी के थ्रू ये बताना चाहते हैं हमें कि जितने वार हुआ करते थे या आज भी कहीं-कहीं हिस्सों में जो वार हो रहे हैं उसका एक नॉर्मल पर्सन की लाइफ में क्या इफ़ेक्ट पड़ता है और उन्हें क्या खोना पड़ता है और उनकी क्या वैल्यू रह जाती है, वो ये यहाँ पे बताने वाले हैं। तो हम इनका बैकग्राउंड देखते हैं। ये उन दिनों की बात है जब फ्रेंच और रशिया का वार था, नाइन एटीन सेवेंटी से लेकर 1871 तक वार चला था। इस वार में जो फ्रांस था वो प्रूशिया से हार गया था। प्रूशिया को इसमें जीत हासिल हुई थी। जीत के साथ साथ जो वहाँ के आसपास के स्टेट्स हुआ करते थे, एरिया हुआ करते थे, वो भी जीत वाली पार्टी के तरफ चले जाते थे। तो इन्हें जो मेन जो पार्ट मिला था वो मिला था जर्मनी का। जो प्रूशिया थी वो पूरा नेशन बन गया था जर्मनी, पोलैंड और पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया का। तो ये उन दिनों की बात है। तो इसमें हम स्टोरी में देखेंगे कि ये स्टोरी में क्या बताना चाह रहा है। ये स्टोरी में और भी कुछ चीज़ें, जैसे प्रूशिया, प्रूशिया के साथ में एल्सेक और लॉरियन था, ये भी प्रूशिया के तरफ हो गया था। तो जो इनकी लैंग्वेज थी प्रूशिया की वो जर्मन हो चुकी थी। और अभी हम जो बात करने वाले हैं वहाँ पे जो लैंग्वेज चल रही है वो फ्रांस चल रही है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या हुआ, पीपल्स को क्या सेक्रीफाइस करना पड़ा, पीपल को क्या खोना पड़ा, क्या उन्हें समझ में आया, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे अभी। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि एक लिटिल फ्रांस करके एक बच्चा है फ्रांस, वो हमेशा लेट स्कूल जाता है। यूजुअली वो आज के दिन, हम लोग इसको आज लेकर चलते हैं, ठीक है, आज के दिन भी वो स्कूल लेट पहुंचता है।
आज उसके जो टीचर है वो पार्टिसिपल का प्रैक्टिस लेने वाले रहते हैं। उसने होमवर्क भी नहीं किया रहता है, कुछ पढ़ाई भी नहीं किया रहता है, तो वो कम्प्लीटली पूरे तरीके से पैनिक रहता है। एक तो वो लेट पहुंच रहा है, फिर उसने अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं किया, उसने अपना ओरल रेडी नहीं किया, तो उसके मन में बहुत डर रहता है। और उतने ही डर के साथ में उनके जो टीचर रहते हैं, जो उसका ओरल लेने वाले रहते हैं, उनका नाम रहता है एम हेमल। एम हेमल करके उनके टीचर्स रहते हैं, टीचर रहते हैं उसके। तो अभी फाइनली वो रेडी हो गया जाने के लिए। अब वो बाहर का जब इन्वायरमेंट देखता है तो देखता है कि कितना प्यारा दिन है, एकदम वार्म है, ब्राइट है, ओपन फील्ड है, सौ मील चल रही है। सौ मील में जो धान की कटाई करने वाली मिल रहती है, और उसी के पीछे में जो प्रूशियन सोल्जर्स है वो अपनी परेड कर रहे हैं, ड्रिलिंग कर रहे हैं। ये सब देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है और वो सोचता है कि मैं क्यों इतनी बोरिंग जगह जा रहा हूँ, मैं क्यों स्कूल जा रहा हूँ, मैं ये अच्छे इन्वायरमेंट को एंजॉय करता हूँ। लेकिन उसे पता रहता है कि वो ऐसा सोच रहा है लेकिन कर तो पाएगा नहीं, उसे स्कूल जाना ही होगा। तो वो स्कूल जाने के लिए ये सब चीज़ें छोड़कर स्कूल जाने के लिए वो आगे बढ़ता है। फिर वहाँ पे एक लार्ज बुलेटिन बोर्ड रहता है, जैसे हम लोगों के नोटिस बोर्ड रहते हैं ना, तो वैसे ही वहाँ पे बुलेटिन बोर्ड रहता है। वो बोर्ड के सामने बहुत सारी भीड़ जमा हुई रहती है। तो ये देखकर वो सोच लेता है पहले ही कि दो सालों से ये बोर्ड में कभी कोई अच्छी खबर नहीं छपी, जब भी यहाँ पे खबर छपी बैड न्यूज़ ही छपी है, तो आज भी कोई बैड न्यूज़ होगी जिसके लिए ये क्राउड जमा है। तो उसने अपने मन में एक थिंकिंग बनाया कि हो सकता है कोई फिर से युद्ध हार गया हो, कोई किसी की कंपनी छिन गई हो, किसी का कमांडिंग हो गया हो, कोई ऑफिसर का ट्रांसफ़र हो गया हो, कुछ इस टाइप का वो अपने माइंड में मैटर बनाता है और वो पढ़ना ज़रूरी नहीं समझता, ना पढ़ते हुए वो आगे बढ़ जाता है। वो आगे जाता है जैसे ही तो उसको एक ब्लैक स्मिथ मिलता है। ब्लैक स्मिथ उसको डेली देखता है कि ये कैसा बच्चा है, लेट आता है वगैरह। तो वो उसको बोलता है कि आज तुम्हें इतना भागते हुए जाने की ज़रूरत नहीं है, तुम जो लिखा है वो पढ़ सकते हो। बट वो ये सोचता है कि ये मुझे ताना दे रहा है, उसे ये थिंकिंग नहीं आता कि मुझे रीड करना चाहिए। उसके माइंड में लेट हो गया रहता है तो वो यही सोचता है कि ये मुझे टॉन्टिंग कर रहा है, मुझे ताना कर रहा है करके। अब वो फाइनली वो स्कूल पहुंचता है। तो वो स्कूल पहुंचता है तो वो माइंड करता है, देखता है कि स्कूल कितनी साइलेंट है, अनयूजुअल। ये स्कूल में हमेशा आवाज़ आते रहती है, बेंचेस सरकाने की, बेंचेस हिलाने की, बच्चों का रिवाइज करने की। जो उनके टीचर है एम हेमल, उनका बेंच को बार बार रॉड से ठोकना, उनके ठोकने की आवाज़, बच्चों के चीखने चिल्लाने की, विसल की आवाज़ आते रहती है। पर आज तो इतनी शांति लग रही है जैसे आज संडे मॉर्निंग हो।
ऐसा वो अपने मन में सोचता है और सोचते हुए वो बोल और अपने दिमाग में वो एक और चीज़ लाता है कि अरे आज तो मैं कैसा करूँगा, जब रोज़ आवाज़ होते रहती है तो मैं चुपचाप सबकी नज़रों से बच आवाज़ होते रहती है तो मैं सबकी नज़रों से बचकर चुपचाप निकल के क्लास में चले जाता हूँ, लेकिन आज कैसे जाऊँगा मैं, आज तो यहाँ बहुत साइलेंट है। जब वो धीरे धीरे जाता है, जब क्लास की विंडो के पास पहुँचता है तो वो देखता है इनसाइड क्लास के अंदर झाँक के जब वो देखता है कि पूरे बच्चे अपनी जगह में बैठे हैं, जो मिस्टर हैमल है वो अपने आर्म्स के नीचे आयरन रॉड लगाए हुए हैं और बहुत शांति के साथ वो क्लास में इधर से उधर, इधर से उधर रोमिंग हो रहे हैं, घूम रहे हैं। ब्लैक बेंचेस जो हमेशा खाली रहते हैं, आज उन ब्लैक बेंचेस में ग्रामीण के लोग बैठे हुए हैं। वो सोच के उसे कुछ अजीब लगता है। फिर उसके बाद में वो कैसे भी करके क्लास के अंदर जाता है। क्लास के अंदर जाता है तो जो मिस्टर हैमल है वो उसे बहुत काइंडली तरीके से बोलते हैं, go to your place little French, we were beginning without you. अपनी प्लेस में जाओ, अच्छा हुआ तुम आ गए, नहीं तो हम तुम्हारे बिना ही चैप्टर स्टार्ट करने वाले थे। उसे बहुत अजीब सा लगता है, वो एकदम कंफ्यूज हो जाता है कि मिस्टर हैमल ने मुझसे इतने अच्छे से बात करी, बल्कि मैं लेट आया हूँ, उन्होंने मुझे डांटा भी नहीं, कुछ भी नहीं बोला। तो वो बहुत शॉक्ड रहता है, उसका दिमाग वर्क करना बहुत कंफ्यूजन में रहता है वो। और फिर उसके बाद में वो मिस्टर हैमल का जब ड्रेस देखता है कि मिस्टर हैमल ने बहुत सुंदर ब्यूटीफुल ग्रीन कलर का कोट पहना हुआ है, फ्रील्ड शर्ट पहनी हुई है, लिटिल ब्लैक सिल्क कैप लगाई है और सभी में एम्ब्रॉयडरी की हुई है। तो वो सोचता है कि मिस्टर हैमल इस तरीके के कपड़े तो दो ही बार पहनते हैं, या तो कुछ इंस्पेक्शन चल रहा हो स्कूल में और या तो कोई फंक्शन हो, लेकिन आज ना इंस्पेक्शन है और ना ही कोई फंक्शन है, फिर मिस्टर हैमल ने ऐसे कपड़े क्यों पहने हैं? और उसका कंफ्यूजन बढ़ते जाता है। अब मिस्टर हैमल अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं पढ़ाना, अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं, वो जाके बैठ जाता है वहाँ पे। हाँ, एक और चीज़, जब वो नोटिस करता है कि ब्लैक बेंच, बैक बेंच में जो बैक बेंच में जो विलेजर्स बैठे हैं, एक्चुअल वो कौन है, जब वो क्लियरली देखता है तो वहाँ पे बहुत अच्छे बड़े-बड़े लोग रहते हैं, ओल्ड हॉर्सेस रहते हैं, फार्मर्स के मेयर्स ऑफ फार्मर रहते हैं, पोस्ट मास्टर रहते हैं, primers peoples are sitting there, बहुत बड़े-बड़े लोग रहते हैं और उनके पास में एक प्राइमरी बुक्स होती है, बहुत पुरानी बुक उनके हाथ में है जिसके कॉर्नर्स भी मुड़ चुके हैं, लेकिन वो लोग बहुत प्यार से उस बुक को सहलाते हुए बैठे रहते हैं।
फिर मिस्टर हैमल अनाउंस करता है कि ओ जेंटलमैन करके अनाउंस करता है सभी को कि चलिए हम लोग अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो वो बोलता है कि आप लोगों को मैं पहले बताना चाहता हूँ कि ये आज का जो हमारा चैप्टर है, ये हमारा लास्ट फ्रेंच क्लास है, हमारा ये लास्ट लेसन है, हम आखिरी बार फ्रेंच पढ़ रहे हैं यहाँ बैठकर, क्योंकि आपको कल से यहाँ फ्रेंच नहीं पढ़ाया जाएगा, आपको यहाँ कल से जर्मन पढ़ाई जाएगी, जर्मनी पढ़ाई जाएगी, क्योंकि हमारा जो फ्रांस है वो प्रूशिया से वार हार गया है, जर्मनी प्रूशिया के अंडर में है और वहाँ से ऑर्डर आया है कि सभी स्कूलों में फ्रेंच लैंग्वेज को बंद कर दिया जाए और वहाँ पे जर्मनी पढ़ाई जाए। इसलिए आपकी ये फ्रेंच की लास्ट क्लास है, इसके बाद में यहाँ फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी। जब वो ऐसा रिग्रेट करते कि नहीं पढ़ाई जाएगी तो उसके बाद में जो लिटिल फ्रांस होता है वो बिल्कुल पेंट हो जाता है, उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है। उसने आज तक इस क्लास को इतना सीरियसली नहीं लिया होता है, लेकिन आज उसको पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट आने वाला रहता है। वो पूरा तरीके से टूट चुका रहता है, उसे ऐसा लगता है मैं तो अभी तक फ्रेंच भी फ्रेंच भी बहुत अच्छे से नहीं सीखा हूँ और अब फ्रेंच बंद कर दी जाएगी। तब उसके दिमाग में पूरी चीज़ें आती है, पूरी वो पुरानी चीज़ों को देखता है और माइंड करता है कि अच्छा इसीलिए बुलेटिन बोर्ड के सामने इतना भीड़ लगा हुआ था क्योंकि वहाँ पे ये वाली खबर लिखी होगी। फिर वो याद करता है कि स्कूल इसीलिए इतनी शांत थी क्योंकि ये बहुत ही हॉरिबल न्यूज़ है। फिर वो बोलता है कि और मिस्टर हैमल ने इतने अच्छे कपड़े इसीलिए पहने हुए हैं क्योंकि वो अपनी फ्रेंच लैंग्वेज को बहुत इम्पोर्टेंस देना चाहते हैं। फिर वो बोलता है कि बैक बेंचर्स में विलेजर्स इसीलिए और अच्छे बड़े-बड़े मेयर्स लोग इसीलिए बैठे हुए हैं क्योंकि ये चाहते हैं कि इन्हें पता चल गया है कि जो इनकी मातृभाषा है, जो इनकी लैंग्वेज है फ्रेंच, वो इनसे छीन ली जाएगी। तो ये सब अपना दुख प्रकट करने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। और वो ये सब सोचते हुए खुद को कोसता है, खुद के लिए बोलता है कि मैंने क्यों इतने दिनों से पढ़ा नहीं, मैंने क्यों इतने दिनों से ध्यान नहीं दिया, मैं तो फ्रेंच ठीक से सीख भी नहीं पाया। और हाँ हाँ आप लोगों को बताना चाहूँ मैं, जो हमारी मदर लैंग्वेज होती है, हमारी मदर टंग होती है ना, वो बहुत काम आती है। अभी तो हम लोग बहुत फ्री है, अभी तो हम लोग फ्रीडम में हैं, लेकिन जब हमें कोई प्रिज्म के अंदर में कैद किया जाता था पहले, तो आपस में कम्युनिकेट करने के लिए हमें हमारी मदर लैंग्वेज ही काम आती थी। अगर हमें हमारी मदर टंग काम नहीं आ रही है तो हम आपस में कम्युनिकेट नहीं कर पाते थे, क्योंकि जो भी हमारे एनिमीज़ होते थे वो समझ जाते थे कि हम क्या बोल रहे हैं।
तो इस चीज़ में जो फ्रेंच था उसे बहुत दुख था। अब वो लोग जब स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर और उसके बाद में जब फ्रेंच की बारी आती है अपना बोलने के लिए, अपना एक्सप्लेनेशन देने के लिए, तो फ्रेंच नहीं बोल पाता है क्योंकि फ्रेंच ने कुछ पढ़ाई नहीं किया रहता है, वो कॉन्फिडेंशियली नहीं रहता है, वो सब कुछ मिक्स कर देता है पूरे वर्ड्स को। तो मिस्टर हैमल उससे बोलते हैं, just relax little Franz, relax, cool हो जाओ, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, तुम्हारे अकेले की गलती नहीं है जो तुम्हें नहीं आ रहा है। तुम्हारे पेरेंट्स चाहते थे कि तुम पढ़ने ना जाओ, तुम्हारे पेरेंट्स चाहते थे कि तुम पढ़ो नहीं, तुम एक्स्ट्रा अर्निंग करने जाओ, एक्स्ट्रा अर्निंग उनके घर में आएगी तो उन्हें घर चलाने आसान होगा। मैं भी जब कभी कहीं बिजी रहता था तो मैं तुम्हें भी काम पे लगा देता था कि तुम मेरे गार्डन को देख लो, मेरे गार्डन में बीज लगा दो, इसलिए ये तुम्हारे अकेले की गलती नहीं है, तुम इसमें खुद को दोष मत दो, तुम कोशिश करो पर तुम बोल पाओगे, कर पाओगे, तुम अपने आप को खुद से निगलेक्ट मत करो, तुम निग्लिजेंसी का ब्लेम खुद को मत दो। ऐसा कहते हुए जो मिस्टर हैमल है वो अपना आगे का लेसन स्टार्ट करते हैं। तो वो बोलते हैं कि जो फ्रेंच है वो बहुत ही ब्यूटीफुल लैंग्वेज है इस वर्ल्ड में, बहुत ही क्लियर और लॉजिकल लैंग्वेज है, हमें ये चीज़ आनी ही चाहिए। और आज हम खुद से प्रॉमिस करते हैं कि फ्रेंड्स हमें पढ़ाई जाए या ना पढ़ाई जाए, लेकिन हम लोग इस लैंग्वेज को कभी नहीं भूलेंगे। When a people are enslaved, as long as he hold fast his language, it is as if they had key of their prison. तो वो यही कहना चाह रहे हैं कि अगर हम अपनी मातृभाषा को नहीं भूलते हैं, अपनी लैंग्वेज को नहीं भूलते हैं, तो हम आगे जाके हमारे जीत की चाबी खुद ही बन सकते हैं, हम कहीं से भी निकल सकते हैं। ऐसा कहते हुए वो अपना स्टार्ट करते हैं। तो जो मिस्टर हेमल, एम हेमल थे, जो एम हेमल का एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पे बहुत हाई हुआ करता था और आज वो पूरे तरीके से टूट चुके थे, क्योंकि वो जानते थे कि जो 40 सालों से, 40 इयर्स से वो ये स्कूल में सर्व करते आ रहे हैं, जो ये सब चीज़ें वो प्रो-, प्रोवाइड करते आ रहे हैं, अब वो ये सब चीज़ें नहीं कर पाएंगे। ये करके वो बहुत टूट चुके थे, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने आप में बहुत पेशेंस रखा था। ये देखकर लिटिल जो लिटिल फ्रांस है जो वो पूरी चीज़ें समझ जाता है और जितना मिस्टर हैमल को, एम हैमल को दर्द होता है, उतना ही लिटिल फ्रांस को भी दर्द रहता है, क्योंकि वो याद करता है कि मिस्टर हैमल ने अपने हाथ से ये गार्डन बनाया था जब इसकी ब्रांचेस भी छोटी-छोटी थी, इसकी वाइन्स भी छोटी-छोटी थी, आज देखो सारी चीज़ें कितनी बढ़ गई है। और एम हैमल ने कितना अच्छा काम किया है हम लोगों के लिए। ये सब सोचकर वो बिल्कुल अपने दिमाग को कूल नहीं कर पाता, वो यही सोचता रहता है। फिर इतने में ही एम हेमल है जो सबके लिए नई कॉपियाँ लाए रहते हैं और वो सबको नई कॉपी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं to give it all a new start. और वो बोलते हैं कि ये कॉपी रखिए आप लोग और ये कॉपी में आप बिल्कुल वो करिए कि आज से आप ये कॉपी में नई शुरुआत कर रहे हैं, नई राइटिंग की, नए वर्ड्स की, नए साउंड की, नए राउंड की स्टार्ट कर रहे हैं। तो उस कॉपी में वो फ्रांस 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 अलग-अलग तरीके से लिखवाते हैं। जो लिटिल फ्लैग्स, मतलब वो इस तरीके का लगता है उस रूम में, स्कूल के रूम में, कि जो मिस्टर हेमल ने, एम हेमल ने जो हमें कॉपी दिया है और उसमें जिस तरीके से फ्रांस है वो हमारे फ्रांस का एक झंडा लहरा रहा हो, इस तरीके से वहाँ पे फील होता है। पूरी क्लास शांत रहती है, वो लोग पूरा लिखने में कंसंट्रेट करते हैं। पूरी क्लास में सिर्फ पेन से लिखने के क्रशेस की आवाज़ आते रहती है। उतने में ही ऊपर में, क्लास के ऊपर में दो पीजन्स रहते हैं, वो पीजन्स की भी हल्की सी आवाज़ आती है। वैसे आपको बता दूं कि पीजन यहाँ पे क्यों बताया गया है। Pigeon is a symbol of wisdom, freedom, freedom का सिंबल है। और यहाँ पे यही बताया गया है कि फ्रेंच उनसे छीन ली जा रही है, यानी कहीं ना कहीं उनका फ्रीडम उनसे छीना जा रहा है। हम्म, तो ये वो पीजन को देखकर लिटिल फ्रांस के दिमाग में वही चीज़ें आती है, ये जो पीजन है ये भी अभी तक फ्रांस सुनते आए हैं, क्या ये भी जर्मनी सीख जाएंगे? क्या ये जो अपना गाना गाते हैं ये जर्मन में गाना गाने लगेंगे, जर्मन लैंग्वेज में गाना गाएंगे? इस तरीके से वो अपने आप को हर एक चीज़ से कनेक्ट करता है और अपने सेल्फ चीज़ को एकदम हर एक कंडीशन को वो फ्रेंच पीपल से, ह्यूमन से और जो वहाँ पे चेंजेस हो रहा है उन चीज़ों से कनेक्ट कर करके सोचने लगता है। फिर वो यही सोचता है कि ह्यूमंस को कोई भी कंट्रोल में कर सकता है, ह्यूमन के ऊपर अपने रूल्स चला सकता है, लेकिन जो बर्ड्स है वो तो फ्री ही होते हैं, वो अपना जीवन आज़ादी से ही जीते हैं। अगर हम उन्हें कैद में भी कर लेंगे तो भी उनका जीवन आज़ाद ही रहता है। M Hamel feels story for the loss of his country. M Hamel को बहुत ज़्यादा फील होता है और उन्होंने अपनी ये पूरी स्टोरी इसी में बताई है कि कैसे उन्होंने अपनी कंट्री को खोया, अपनी लैंग्वेज को खोया।
Felt sorry for the lost freedom and his country, कैसे उन्होंने फ्रीडम को खोया, कैसे अपनी कंट्री को खोया। फेल्ट सॉरी, वो बहुत सॉरी फील करते हैं ये सब चीज़ों के लिए, इन्हें खोने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए। और वो चाहते हैं कि हम हमारे हाथ से, हमारे हक से फ्रेंच छीन ली गई हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि हम इसे अपने आप से मिटा दें, अपने आप से दूर करें। अब एम हैमल रेडी हो जाते हैं क्लास को छोड़ने के लिए, अपने वर्क को छोड़ने के लिए। तो जो एम हैमल रहते हैं, एम हैमल की जो सिस्टर रहती है वो ऊपर के क्लास में कुछ मूवमेंट करते रहती है, पैकिंग करते रहती है। तो एम हैमल भी रेडी हो जाते हैं पैक करने के लिए, उन्हें वो आवाज़ सुनाई देती है। एम हैमल स्टूड हो जाते हैं, एकदम ढीले पड़ जाते हैं पूरे तरीके से, और ब्लैक बोर्ड की तरफ बढ़ते हुए वो ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं, I never saw him look so tall. इसका मतलब वो ये लिखते हैं कि हम इसे, हम फ्रेंच को कभी गुड बाय नहीं कहेंगे, ये हम इसे हमेशा जिंदा रखेंगे। M Hamel could not face the people. M Hamel की हिम्मत नहीं रहती उन्हीं लोगों को फेस करने की, स्टूडेंट्स को फेस करने की, और वहाँ पे वो पूरे तरीके से उनकी बोलती बंद हो जाती है और वो हाथ से इशारा करते हुए लोगों को बोलते हैं कि अब क्लास ख़त्म हो गई है, आप लोग जा सकते हैं। और उनका जो लास्ट लेटर होता है ब्लैक बोर्ड में वो होता है वीवा ला फ्रेंस। इसका मतलब है लॉन्ग लिव फ्रेंड्स, यानी फ्रेंड्स हमेशा जिंदा रहेगा। Viva la France, long live France. ऐसे करके वो अपना चैप्टर यहीं पर ख़त्म करते हैं, हाथ से इशारा करते हैं और यहाँ पे चैप्टर ख़त्म हो जाता है। और यहाँ पे क्या होता है एक्चुअल में, हमें ये चैप्टर में यही बताया गया है कि हमारे मदर टंग की वैल्यू हमारे लिए क्या होती है, हमें क्यों अपनी मदर टंग को ज़िंदा रखना चाहिए। तो नैरेटर इस पोएम के थ्रू हमें यही बताना चाहते हैं कि पहले के जो लोग थे उनके लिए उनकी लैंग्वेज उनके लिए क्या हुआ करती थी और आज फ्रेंच ने क्या खोया था। तो मैं यहीं पे अपनी स्टोरी ख़त्म करती हूँ। आप श्योर, मुझे श्योर है कि आप लोगों को स्टोरी समझ आई होगी और हमारी ऐसे ही चैप्टर एक्सप्लेनेशन से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much.